आज का हमारा बहुती सुन्दर विश्य है कि आत्मा से परमात्मा कैसे बने हैं भाई और बैनों बहुती सुन्दर विश्य है और ये विश्य हमारे जीवन को लक्षित करता है हमारे जीवन का लक्षित होना चाहिए कि हम आत्मा से परमात्मा बने हैं हमारी भारती संस्कृती में चार तरके पुर्षार्थ पताए गए हैं काम अर्थ धर्म और मुक्ष और इन चार पुर्षार्थ के अंदर काम और अर्थ हमारे जीवन की आवशक्ता है हमारे समाज की आवशक्ता है हमारे परिवार की आवशक्ता है इसे परिवार संचालित हो का एक तठ है और जो हमारी मंजिल है जो हमारा साथ्य है वो है मुक्ती वो है परमात्मा बनना तो वो हमारा साथ्य है उसके बीच के अंदर जो ब्रिज है वो धर्म है धर्म काम और अर्थ को जो है वो शुद्ध करके और मुक्ती की और ले जाने की प्रिक्रिया है तो वो ही जीवन का लक्ष बना है कि हमको आत्मा से परमात्मा बनना है इसके लिए हमको द्रड संकल्ब की आफशकता होगी हमें शुब भाव लाने पड़ेंगे हमें जगरती रखनी पड़ेगी हमें 24 ये लक्ष हमारे केंदर में रखना पड़ेगा कि मुझे आत्मा से परमात्मा बन के लिए हम आपके पास में आए और यह एपिशोट लिया है देखिए कि हमारी आत्मा जो हमारे शरीर में है यह 84 लाग जीवा योनी के अंदर वही आत्मा जो है निवास करती है वो आत्मा कहते किसे हैं असंख्य चेतना मै परमानुआं के पिंड को आत्मा कहा जाता है और कित यह दुनिया के अंदर विवित्ता कैसे दिखाई देती है इस विवित्ता दिखाई देने का मुख्य कारण यह है कि हर प्राणी के करम अलग-अलग है हर प्राणी अलग-अलग कोज डालता है कोज डालने से करम बनता है वो कोज डाले जाते है राग द्वेश से तो कहने का के अंदर जाकर के करम फल बनता है और करम फल से जो है हमको परिनाम मिलता है करम परिनाम बोलते हैं जिसो उसे सुख दूख की अनुभूती होती है हम जीवन के हर क्षण के अंदर सुख दूख की अनुभूती मैसूस करते हैं सुखाया और वो भी स्थाई नहीं होता है उसके बाद के अंदर दुख आ गया दुख चला गया दो सुखा गया हर सईयोग के साथ भीयोग जुड़ा हुआ है ये साश्वर शक्ति है कुदरत का कानून है ये ultimate truth है कि स्थाई कोई चीज ने स्थाई है केवल है कोई अमीर है कोई अच्छे पद वाला है प्रतिष्टा वाला है और कोई बेचारा सामाने व्यक्ति है कोई मजदूरी करता है कोई खड़े खोता है कोई आराम करता है कोई प्रदान मंत्री बनता है कोई रास्ट्रपती बनता है, यह सब कर्मों की विविद्धा के कारण होता है और यह जो हमारे पुन्यों दे के कारण होता है और पापों दे कारण हमें दुख की प्राप्ति होती है तो इस तरीके से आत्मा की परिवाशा हुई है और उसके साथ साथ के अंदर आत्मा जो है वह उसके नो करेक्टरिस्टिक जो है हमारे आग्मों के अंदर बताए गए है नो प्रॉपर्टी उसकी बताएगी नो लक्षन बताएगे है और वो के वो नो लक्षन जो है विज्ञान भी मानता है विज्ञान जो है आत्मा शब्द सीधा नहीं बोलता वो consciousness कहता है लेकिन उन्होंने जो characteristics और property निकाली है वो सेम है जो कि हमारे आग्मों के अंदर है दार्मी ग्रंतों के अंदर है कि ये आत्मा प्रजनन करता है सुप्दु की अनुवूती करता है growth करता है और प्रभावित होता है ये राग्डे से प्रभावित होता है इस तरीके से नों तरह की characteristics के अंदर बताईगी है और शुद्ध आत्मा है वह अशरीरी होता है और जो वो अपने मुक्ती धाम में रहता है मौक्ष के अंदर रहता है तो ये आत्मा की characteristic है और ये विविधता है और ये सब आत्मा के बारे माँ प्रश्ण ये है उस आत्मा को हम पर्मात्मा कैसे बनाएं हमारी इस आत्मा के साथ में जैसा मैंने बताया कि राग द्वेश रूपी कार्मन सरीर जुड़ा हुआ जिसे लिंग सरीर कहते हैं, जिसको पॉजल बोड़ी कहते हैं, वो जुड़ा होने के कारण ये आत्मा भव भवांतर के अंदर ये घूमती रहती है, और ये घूम करके और जो है अपने सुक दुख की अनुभूती करती है, ये भव भवांतर के अंदर जाती है, तो हम जो है जब पवांतर में सिसक छुटकारा कैसे पाएं, तो उसके लिए हमें चिंतन करना, तेकि हमारी आत्मा की कुल तीन स्टेजेज कही जाती है, आत्मा वही है, लेकिन इसकी मुख्य रूप से तीन स्टेजेज है, और भी कई स्टेजेज जदा हो सकती है, मुख्य रूप से तीन स्टेजेज बताई गई है, पहला जीवात्मा, हमारी आत्मा की निम्न वस्ता होती है, और जीवात्मा वाला जो व्यक्ति होता है, वो प्राणी होता है, वो अपने स्वार्थ के दाइरे में रहता है, स्वार्थ की चेतना में रहता है, बाहर नहीं जाता है